हेलो दोस्तों, हाल ही में आई netflix पर एक नई vampire बेस्ड वेब सीरीज के बारे में तो सुना ही होगा, जिसका नाम है toothpari when love bites, जिसमें एक इंसान और vampire के बीच की कहानी को दिखाया गया है। वैसे तो कई वेब सीरीज और सीरीज बनी है जिनमें इंसान और वैम्पायर्स की प्रेम कहानी है, जैसे vampire diaries, Indian serial drama प्यार की एक कहानी और हाल ही में आई इश्क में हुआ घायल। पर toothpari इनमें डिफरेंट है क्योंकि इनमें लड़की vampire होती है जबकि मोस्टली में लड़का vampire होता है। अब स्टोरी की बात करें तो इस प्रेम कहानी की शुरुआत Kolkata से होती है, जहां रूमी नाम की लड़की अपने वैम्पायर्स गिरोह के साथ इंसानों की दुनिया से दूर जमीन के अंदर बने vampire के आशियाने में रहती होती है। इस कबीले के हेड को ओरा कहते होते हैं। सबसे बड़ी बात तो ये होती है कि इस कबीले को दुनिया की नज़रों से छुपा कर रखने वाला एक आम आदमी होता है जिसका नाम एडी होता है। कबीले का नियम होता है कि कोई भी vampire बाहर नहीं जा सकता, उनके खून की ज़रूरतों को पूरा एडी करवाता है, लेकिन रूमी को ये बिल्कुल मंजूर नहीं होता। वो कैद होकर नहीं रहना चाहती होती, इसलिए हर दिन नए इंसान का खून पीने के लिए रूमी अपनी दुनिया से बाहर चली जाती है। हालांकि खून पीते हुए वो इस बात का ध्यान रखती है कि वो इंसान मर ना जाए और ना ही वो उसकी तरह vampire बन जाए। ऐसे ही एक दिन जब वो एक आदमी को अपना शिकार बनाती है तो उसके प्रोस्थेटिक गले को काटने की वजह से रूमी का दांत टूट जाता है और ये toothpari अपने टूटे हुए दांत का इलाज कराने के लिए कलकत्ता के एक नौसिखिए शर्मीले डॉक्टर रॉय के पास जाती है। डॉक्टर रॉय को डेंटिस्ट बनने से ज़्यादा इंटरेस्ट कुकिंग में होता है, पर फैमिली ट्रेडिशन की वजह से उसे ये वर्क करना पड़ रहा होता है और यहाँ से दोनों के बीच प्यार की शुरुआत होती है। जिस लड़के को रूमी ने काटा होता है वो अपनी एफआईआर लिखवाने पुलिस स्टेशन जाता है, जहां उसकी रिपोर्ट कार्तिक पाल नाम का एक सब इंस्पेक्टर लिखता है। इस केस की छानबीन करने के दौरान रूमी का टूटा हुआ दांत पुलिस ऑफिसर के हाथ लग जाता है। पुलिस ऑफिसर के पिता वीरेंद्र पाल ने 1960 के दशक में वैम्पायर्स को अपनी आंखों से देखा होता है, पर उसकी इस बात पर कोई भरोसा नहीं करता, खुद उसका बेटा भी नहीं।
वैम्पायर्स हैं तो उनको ख़त्म करने वाले हंटर्स भी होंगे। इस सीरीज़ में उन्हें काठमांडू कहा गया है। इस काठमांडू ग्रुप की लीडर का नाम होता है लूना लुका। उसके पास vampire से लड़ने की कई सुपर नेचुरल पावर होती है। उन्हीं पावर का यूज़ कर वो रूमी की खास फ्रेंड शीला को मार देती है। शीला को मरा देख वैम्पायर्स में डर बैठ जाता है, इसलिए ऊपर की दुनिया में जाने की और पाबंदी कर दी जाती है। अब क्योंकि रूमी का दांत अभी भी फिक्स नहीं हुआ था, इसलिए ऊपर जाने का रास्ता उसी की कौम के डेविड और मीरा बताते हैं। रूमी रोज़ शाम को डॉक्टर राय से मिलने जाती होती है। इसी दौरान रूमी के पास्ट को दिखाया जाता है कि वो जिस लड़के से प्यार करती थी उसने उसे प्रेग्नेंट करके छोड़ दिया था, इसलिए रूमी के माता पिता ने उसकी शादी एक ऐसे आदमी से करा दी थी जो उसे मारता पीटता था, और जब उसका दूसरा बच्चा पेट में ही ख़त्म हो गया था तो उसने अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने की कोशिश की थी, पर डेविड ने उसे काट कर अपने जैसे vampire बना दिया था। Vampire के कॉम में एक काला नाम का vampire होता है जो एडी के लिए काम करता होता है। वो अपनी कौम की सारी खबरें एडी को लाके देता था। यहाँ एडी का भी काला सच दिखाया जाता है कि आखिर वो क्यों वैम्पायर्स को शरण दे रहा है।
असल में वो उनके खून को ह्यूमन ब्लड में मिक्स करके एक ऐसा ब्लड तैयार करता था जो स्कल कैंसर मरीज के लिए फ़ायदेमंद होता था और उसकी बीवी इसी रोग से ग्रसित थी। रूमी ने जिस आदमी को काटा होता है वो धीरे धीरे वैम्पायर में कन्वर्ट हो जाता है और छानबीन के दौरान वो आदमी सब इंस्पेक्टर कार्तिक पर अटैक कर देता है, पर वैम्पायर कॉम का रक्षक ओरा उसे बचा लेता है। उस आदमी को अपने साथ अपनी दुनिया में लेके चला जाता है। ओरा को ये बात डेविड और मीरा से पता चलती होती है। बादशाह के अटैक करने पर कार्तिक को अपने पिता की कहानियों पर भरोसा होने लगता है और शीला की बॉडी अपने आप जलने वाली न्यूज़ से और भी यकीन हो जाता है। इसी केस की छानबीन के दौरान उसे डॉक्टर पर शक होने लगता है, इसलिए वो उससे इंटेरोगेशन करता है। कार्तिक की बातों को सुन डॉक्टर राय को रूमी पर शक होता है। रूमी को अपना दांत तो नहीं मिलता, इसलिए वो शीला का दांत लेकर डॉक्टर के पास फिक्स कराने जाती है। पहले तो डॉक्टर को यकीन नहीं होता, पर फिर फिक्स हो जाता है। अब चूंकि डॉक्टर रॉय के माता पिता उसकी शादी के पीछे पड़े होते हैं, इसलिए वो रूमी को अपनी गर्लफ्रेंड बनाकर घर ले जाता है। वहाँ वो रूमी को धोखे से लहसुन खिलाता है और अपनी माँ के हाथों से सिल्वर का नेकलेस दिलवाता है। रूमी किसी तरह खुद को कंट्रोल कर वहाँ से निकलकर अपनी दुनिया में चली जाती है। उसका पीछा करते हुए डॉक्टर रॉय भी उसकी दुनिया में चला जाता है। रूमी की हालत देख डेविड उसे अपना खून पीने को देता है। ऐसा करते देख डॉक्टर रॉय देख लेता है और इस तरह उसका शक यकीन में बदल जाता है कि रूमी एक वैम्पायर मॉन्स्टर है।